देखिए, जिसने पूरे बाजार का मूड खराब कर दिया है। HDFC bank heavy weight stocks है, गिरावट देखने को मिले। सामान्य तौर पर इस शो में मैं मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों की बात करता हूं, लेकिन चूंकि गिरावट बहुत बड़ी है और इसका असर पूरे बाजार पे हो रहा है, तो ये समझने की कोशिश करते हैं कि ये गिरावट आखिर हुई क्यों है, आखिर इतनी बड़ी गिरावट ऐसा क्यों हो गया, क्योंकि कई सारे रिपोर्ट्स आए हैं जो बहुत नेगेटिव तो नहीं है। मई 2020 के बाद ये सबसे बड़ी गिरावट है HDFC Bank में। और बैंक की बात हो तो इसके लिए सबसे आसान तरीका होता है हमारे समझने के लिए, मैं पूजा के पास जाता हूँ। हमारे साथ पूजा जुड़ चुकी है। पूजा लगातार आप बैंकिंग सेक्टर को कवर करती हैं और जिस तरीके से गिरावट देखने को मिल रही है, हम लोगों ने बहुत अरसे बाद इस तरह की गिरावट देखी है। क्यों ऐसी गिरावट आई, क्या और गिरावट आ सकती है, क्या एनालिस्ट कर रहे हैं, आप विस्तार से थोड़ा समझाइए इसको।
जी, HDFC Bank के जो नतीजे आए उसमें इस बार तो थोड़ी चिंताएँ दिखी हैं, लेकिन आने वाले समय के लिए जो कुछ आंकड़े थे वो चौंकाने वाले थे और आने वाले नतीजों के लिए जो तिमाही आएंगी उसको लेकर थोड़े कंसर्न्स और बन गए हैं। इस वजह से हम देख रहे हैं कि HDFC Bank के नतीजों ने बाजार का पूरा मूड इस वक्त बिगाड़ा हुआ है। अगर कुछ डेटा आपके सामने रखें तो बैंक के मार्केट कैप से आज करीब एक लाख करोड़ रुपए साफ हो चुके हैं और मई 2022 के बाद जैसा कि आपने बताया कि सबसे बड़ी तेज़ी देखने को मिली है। और निफ्टी में क्योंकि इतना बड़ा इम्पैक्ट इस वजह से भी आ रहा है क्योंकि निफ्टी में साढ़े तेरह परसेंट और बैंक निफ्टी में करीब उनतीस परसेंट का बड़ा वेटेज है, तो दोनों ही इंडेक्स, इंडेक्स, इंडेक्स में HDFC Bank के बड़े वेटेज होने के कारण हम देख रहे हैं कि आज ये स्टॉक बाजार पर दबाव बनाने का काम कर रहा है। अब इसके पीछे की वजह क्या है? जब नतीजे आए उसके बाद हम ये रिएक्शन देख रहे हैं क्योंकि एनआईआई अनुमान से कमज़ोर है, लिक्विडिटी रेशियो जो है वहाँ पर कंसर्न देखने को मिला, प्रोविजनिंग में काफ़ी ज़्यादा बढ़त देखने को मिली। आरबीआई ने जो नए नियम किए थे उसके बाद बैंक को एआईएफ के सामने एक बड़ी प्रोविजनिंग करनी पड़ी। आ, वैसे तो वो पूरी तरीके से कवर कर चुकी है इस रिस्क को, लेकिन अब आगे माना जा रहा है कि इससे रिलेटेड आगे और चिंताएं खड़ी हो सकती है। कंपनी के मार्जिन पे प्रेशर पड़ सकता है। पिछले दो क्वार्टर से हम देख रहे हैं कि जो मार्जिन हैं वो 3.4% के आसपास ही हैं। यहाँ पे थोड़ा और चिंताएं हो सकती हैं, हो सकता है मार्जिन में आगे कमी देखने को मिले। इसके अलावा डिपॉजिट ग्रोथ में भी धीमापन था और एफ आई ट्वेंटी फोर में जो नए ब्रांच खोलने का लक्ष्य था वो 1500 था, वहाँ पर भी कमी कर दी गई है। 800 से लेकर 1000 का लक्ष्य अब बैंक लेकर आ रही है। तो आने वाले समय के लिए भी मार्जिन को लेकर कुछ कंसर्न्स निकल कर आ रहे हैं, प्रॉफिटेबिलिटी को लेकर कुछ कंसर्न्स निकल आ रहे हैं। हो सकता है कि स्लो ग्रोथ देखने को मिले। इस वजह से हम देख रहे हैं कि HDFC Bank टूट रहा है और इसका इम्पैक्ट हम दूसरे बड़े बैंकों में भी देख रहे हैं, क्योंकि हो सकता है कि उनके नतीजों में भी इस तरह की बड़ी प्रोविजनिंग के आंकड़े निकल कर आए। HDFC Bank पर जो ब्रोकरेज रिपोर्ट आई है वहां पर नुवामा की रिपोर्ट ने डाउनग्रेड कर दिया है, टारगेट प्राइस में कटौती की है, 1770 से घटाकर 1730 किया है और 22 से घटाकर होल्ड किया दी है। तो डबल डाउनग्रेड यहाँ पर नुवामा की तरफ से देखने को मिला। हालांकि सीएलएसए ने टारगेट प्राइस में बढ़ोतरी की है, 2025 किया है, लेकिन कमेंट्री थोड़ी सी वहाँ पे भी कमज़ोर है और उनका भी कहना है कि नतीजे अनुमान से कमज़ोर देखने को मिले। अन्य ब्रोकरेज हाउस की रिपोर्ट भी आपके सामने एक एक करके लेकर आएंगे।
मॉर्गन स्टैनली ने 2110 का लक्ष्य दिया है, मैक्वायरी ने 2075 का लक्ष्य दिया और एक्सिस कैपिटल की तरफ से 2030 का लक्ष्य निकल कर आया है। वैसे तो सारे ही रेटिंग बाय और न्यूट्रल के साइड में ही है, लेकिन नुवामा के डबल डाउनग्रेड के बाद हम देख रहे हैं कि स्टॉक में आज इतना इंपैक्ट है। तो ये कुछ कारण है जिसकी वजह से HDFC Bank का शेयर टूट रहा है और उसका असर बाजार पे भी आज पड़ रहा है।
आपका डबल शुक्रिया, क्योंकि आपने न केवल रीजंस बताया, ब्रोकर्स की रिपोर्ट पूरा कंपाइल करके आपने बता दिया, समझा दिया कि आखिर ये गिरावट क्यों आई है, किस तरीके से आगे को लेकर चिंता है। न केवल चिंता आज की, आगे को लेकर भी चिंता है, उसकी वजह से गिरावट देखने को। और जब देश के दिग्गज बैंक के नंबर जैसे प्राइवेट बैंक के नंबर्स आएंगे और अभी तो बाकी कई सारे बैंकों के नतीजे आने वाले हैं, तो ये बाजार उम्मीद करके चल रहा है, उनको ये बाजार को ये आशंका है कि बाकी हो सकता है प्राइवेट बैंकों के नतीजे भी थोड़े खराब देखने को मिले। और इसी डर में हम देख रहे हैं कि तमाम बैंकिंग स्टॉक्स में गिरावट देखने को मिली है और बैंक निफ्टी साढ़े तीन परसेंट के आसपास अब तक कमजोर हो चुका है। पूजा।